नमस्कार दोस्तों nitt naya में आपका स्वागत है। आज मैं आपको मटर के बारे में बताऊँगी और ये इन दिनों में खेतों में बहुत अच्छी लगती है और इन हरी मटर को खाना चाहिए। तो हरी मटर को क्या है, इसमें मीठे मीठे दाने निकलते हैं और बहुत ही इसमें काफ़ी पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसमें vitamin A, vitamin B one, vitamin B six और विटामिन सी और विटामिन के भरपूर मात्रा में पाया जाता है। गर्भवती महिलाओं को इसको ज़रूर खाना चाहिए, ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, थोड़ा थोड़ा खाना चाहिए, क्योंकि किसी किसी को क्या है गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो जाती है। और मटर में प्रोटीन बहुत ज़्यादा पाया जाता है, मैग्नीज, आयरन और आयरन भी इसमें भरपूर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए मटर का प्रयोग ज़रूर करना चाहिए। सर्दियों में जो है हरी मटर को खाना चाहिए और इसको ऐसे छील के और जैसे ये छील के इसको इसके दाने निकाल के इसको खा सकते हैं और ये बहुत टेस्टी लगती है। तो ये आपके शरीर में जो है आप पोषक तत्वों की कमी ना हो, उसके लिए आपको ज़रूर खाना चाहिए। तो आप मार्केट से लेके आते हैं या फिर आप खेत में जाएं, आपका खेत है तो आप जो है वहाँ से तोड़ के ताज़ा ताज़ा मटर खाएं तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खेत में। और ये क्या है, तो शहर में हम लोग रहते हैं तो क्या है, शहरों में तो ये आती हैं तो कई दिन की टूटी होती है तो इतना स्वाद नहीं आता, लेकिन खेत वाली जो मटर होती है उसमें बहुत ही स्वाद होता है और बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो आप खेत में जाएं अपने और वहाँ से खाएं। ठीक है, वो खेत की बात हो गई, वो जिनके पास खेत है तो वो खेत में खा सकते हैं, मगर हमें तो ये मार्केट से ही लेके खानी पड़ेगी। तो हम मार्केट, आप लोग जो है मार्केट से लेके आए और इसको खाएं। और क्या है, कच्चा ही खा लें इसको ऐसे ही, और फिर क्या मटर पनीर और ये सब तो बना के आप खाते ही हो और ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं। Thank you दोस्तों, एक छोटी सी जानकारी मेरे पास थी जो मैंने आपको दी है। और जो है मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नई नई जानकारी मिलती रहे। Thank you.